Shree shivay namastubhyam. बच्चों, आज के वीडियो में मैं आपको शीघ्र विवाह होने का उपाय बताऊंगी। जन्म कुंडली में कितनी भी बाधाएं क्यों ना हो, अगर नवरात्रि की पंचमी तिथि पर आपने ये उपाय कर लिया तो आपका या आपके बच्चे का मंगल विवाह होकर ही रहेगा, ऐसा सतगुरु Pradeep Mishra ji ने बताया। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, पर उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें, ताकि मेरा आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिले। comment बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या जय माता की जरूर लिखें। इस उपाय को वो लोग जरूर करें जिनकी उम्र बढ़ती जा रही है, रिश्ते आते हैं, बात पक्की नहीं होती या रिश्ते आ ही नहीं रहे। नवरात्रि की पंचमी के दिन सुबह से शाम तक आप कभी भी इस उपाय को कर सकते हो। इस उपाय को जिसकी शादी नहीं हो रही वो भी कर सकता है, या घर का कोई बड़ा व्यक्ति या माँ भी इस उपाय को कर सकती है। इसको करने के लिए आपने लेना है एक आम का सुंदर सा पत्ता। आम के पत्ते में माँ भगवती का वास होता है। आपने आम के पत्ते पर दो स्वास्तिक के चिन्ह बनाना है। एक स्वास्तिक सिंदूर से बनाना है और एक हल्दी से। सिंदूर के अंदर थोड़ा सा शुद्ध गाय का घी मिला लें, उससे स्वास्तिक अच्छे से बन जाएगा, क्योंकि सिंदूर पानी में घुलता नहीं। एक ही पत्ते पर दो स्वास्तिक बनाने हैं। इन्हीं स्वास्तिक के ऊपर आपने चावल रखना है। जो स्वास्तिक सिंदूर से बनाया है उसके ऊपर चावल में थोड़ी हल्दी और पानी मिलाकर पीले चावल रखना है। हल्दी वाले स्वास्तिक पर कुमकुम में थोड़ा पानी डालकर चावल डालें। उन लाल रंग के चावलों को हल्दी वाले स्वास्तिक के ऊपर रख दें। अब जिस बच्चे या बच्ची की शादी नहीं हो रही उसके हाथ पर इस पत्ते को रख देना है और उस बच्चे से बोलो कि वो अपना नाम और गोत्र बोले। फिर उस पत्ते को नीम के पेड़ के नीचे शाम के छः बजे से पहले पहले रख आएं। बच्चा खुद भी रख सकता है या माँ भी रख सकती है। नीम के पेड़ के नीचे माँ भगवती का वास होता है।
चौंसठ योगिनियों का वास होता है, ब्रह्मा विष्णु महेश का वास होता है। अपने दिल की प्रार्थना करें, माँ भक्त भगवती को प्रणाम करें, अपनी मनोकामना बोलकर घर वापस आ जाएं। साल में चार नवरात्रि आती है। किसी भी नवरात्रि की पंचमी तिथि पर इस उपाय को किया जा सकता है। हो सके तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि जिन लोगों का विवाह नहीं हो रहा उन तक ये वीडियो पहुंच सके और वो भी इसका लाभ उठा सके। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।